नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए, IB ACIO का नोटिफिकेशन है, नौ सौ पंचानवे पद हैं, बहुत अच्छी जॉब है, बहुत अच्छी सैलरी है, बहुत ही रेपुटेटेड जॉब है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि हम इसकी तैयारी कैसे करें। तो एक बहुत ही जो आपको इंतजार रहता है Pariksha Plus के इस सेशन का, कैसे करें तैयारी, वो सेशन लेके एक बार पुनः आप सभी के बीच में मैं हाजिर हूं। इससे पहले सर्वेश सर ने जो एक्स ACIO रह चुके हैं, उन्होंने आपको जॉब प्रोफाइल के बारे में बहुत अच्छे से बताया है। नोटिफिकेशन कब आना था वही बता दिया था पहले ही। अब कहीं ना कहीं जो नोटिफिकेशन 25 तारीख को आना था वो कुछ ही देर में आ रहा होगा या आ गया होगा जब तक आप वीडियो देख रहे होंगे। और अब जब नोटिफिकेशन आ जाएगा, फॉर्म फिलिंग चालू कर देंगे, तो एक बात आपके दिमाग में रहती है कि आईबी का पेपर बहुत जल्दी होता है, मुश्किल से हमें डेढ़ से दो महीने, हार्डली तीन महीने मिलते हैं, और इसमें हमें एक मेजर जंग की तैयारी करना होता है, स्टेज वन की तैयारी करना होता है, जिसके बाद स्टेज टू और उसके बाद स्टेज थ्री। सबके बारे में समग्र रूप से चर्चा करेंगे। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो और IB ACIO की तैयारी करना चाहते हो तो बिल्कुल सही जगह पे हो। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए और अपने हित मित्र नात रिश्तेदारों के बीच में साझा भी अवश्य कर दीजिएगा जिनको भी IB ACIO की जरूरत होगी। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि इस पूरे सेशन में क्या देखने वाले हैं, कैसे करें तैयारी। सबसे पहली बात जो आपके दिमाग में आता है जब आप तैयारी करना स्टार्ट करते हो किसी भी परीक्षा का, कि एक जो SAFE SCORE होना चाहिए, एक जो SAFE SCORE होना चाहिए वो किसी परीक्षा का क्या होना चाहिए। दूसरी बात आपके लिए, कहीं ना कहीं आप ये सुने होंगे कि जीएस बहुत हार्ड आता है, क्या यूपीएससी लेवल का आता है, स्टेट पीसीएस का लेवल का आता है, एसएससी लेवल का आता है, पेपर कौन करवाता है मैं आपको बता दूं, पिछले कुछ सालों से कौन करवा रहा है, टीसीएस करवा रहा है। इससे पहले जो वैकेंसी आई थी वर्ष 2020 में आई थी, 2000 पदों के लिए आई थी, और उसके उससे संबंधित बहुत सारी चीजें हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। इस बार भी जो पेपर आपका करवाएगा टीसीएस ही करवाएगा, सेम परीक्षा पैटर्न है, सब कुछ सेम है, तो मान के चल सकते हो कि 2020 के पैटर्न को बहुत अच्छे से फॉलो करने वाला है। लेकिन क्या ये कोर एसएससी है? बिल्कुल नहीं। क्या ये यूपीएससी है? बिल्कुल नहीं। ये एक मिक्स है, मतलब एसएससी का एक अच्छा सा पैटर्न है। अगर इसके पैटर्न को देखेंगे तो हम अच्छे समझ पाएंगे। इसमें मैथ्स रीजनिंग का सिलेक्शन करवाएंगे, इंग्लिश का कितना रोल होगा इसकी भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। और इसमें जो इंग्लिश का रोल है वो आपके दूसरे चरण में बढ़ जाता है, जहां पे आपका डिस्क्रिप्टिव का पेपर होता है और साथ ही आपका प्रेसेस राइटिंग जो होता है, एस्से होता है, वहां पे आपके लिए इंग्लिश बहुत ही उपयोगिता इसकी हो जाती है। साथ में तीसरा चरण जो इसका इंटरव्यू है, अगर आपकी साउंड इंग्लिश है तो कहीं ना कहीं इंटरव्यू में प्रभाव ज़्यादा अच्छा पड़ता है, बट कोई बात नहीं, अगर इंग्लिश नहीं है, हिंदी आपकी है तो वो भी आप अच्छे से कवर कर सकते हो। इंटरव्यू का भी सेशन आपका अलग से करवा दिया जाएगा, डिस्क्रिप्टिव भी अलग से सेशन करवा दिया जाएगा, और सभी की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर आप उन सारी वीडियोस को देखना चाहते हैं, चैनल को फॉलो अवश्य करते रहिए, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। यहाँ पे हम लोग ये चर्चा करेंगे कौन सी किताबें जरूरी है इसकी तैयारी के लिए। साथ में ही चर्चा हम लोग की इस बात पे होगी कि ऑनलाइन कोचिंग हम लोग तैयारी करें या फिर सेल्फ स्टडी से दो तीन महीने में हमारा काम बन जाएगा।
इसके लिए प्रैक्टिस TEST कौन से होने चाहिए, इन सब के बारे में हम लोग बहुत ही डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। हालांकि ये तो IB ACIO का जो Pariksha Plus बहुत बेहतरीन कोर्स लेके आया है, पाँच सौ बानवे प्लस जीएसटी में टोटल छह सौ निन्यानवे। हमने शुरुआत में 50 छात्रों के लिए एक सौ निन्यानवे रुपए केवल किए थे, जो हमारे ट्रस्टेड बच्चे होते हैं, जो ऑलरेडी किसी न किसी के बैच से जुड़े होते हैं, क्योंकि उन्हें कोई वीडियो आती है तो सबसे पहले उन्हीं को पता चलती है और वो आके एडमिशन ले सकते हैं। और ये सीट 24 घंटे के अंदर ही भर गई थी, मुश्किल से वीडियो बनाने के 8-9 घंटे में ये भर गई थी 50 सीटें। तो अभी तो ये शायद ऑफर ना मिले, मैं इसकी चर्चा बाद में कर लूंगा, बट आपको पांच सौ बानवे प्लस जीएसटी में आपको ये मिल जाएगा। इसके अंतर्गत टीम Pariksha Plus किताबें आपको कौन सी उपलब्ध करवा रही है ये देखिएगा। मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग का अलग अलग, क्योंकि ये पोर्शन सेग्रीगेटेड है। और सबसे ज्यादा जो जीए जीके, इसको एक अलग से रणनीति होनी चाहिए। इस वीडियो में सबसे ज्यादा मैं फोकस करने वाला हूं आपका जीएस जीके, क्योंकि ये 40 क्वेश्चन कवर करने वाला है। बाकी जो कन्वेंशनल जीएस है, इसी में एक साइंस का यहाँ पे शायद PDF कवर में नहीं लगा पाया हूं। जीएस में एक साइंस का भी कवर होगा, एक किताब आपको वो भी मिलेगी, वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के सात, सात नोट्स आपको ये मिलेंगे। इसके अतिरिक्त आपको जो क्लास की PDF है वो सारी मिलती रहेंगी, इसकी चर्चा मैं बाद में करूंगा। सबसे पहले हम लोग फोकस करते हैं कि क्या है आपका IB ACIO। इसके बारे में मैंने डिटेल में चर्चा आपको कर दी थी कि इसका नोटिफिकेशन वगैरह और बाकी भी सारी जानकारी आपको दे दी थी, वो वीडियो आप देख सकते हो, उसकी भी डिस्क्रिप्शन लिंक इसी, इसी डिस्क्रिप्शन लिंक में उसकी मैंने लिंक लगा दी है। बाकी आपका इस बार सबसे अच्छी बात है पे स्केल को इन्होंने ओपन करके दे दिया है, ये आप अच्छे से देखोगे खुश हो जाओगे कि बेसिक पे, उसके बाद डीए, फिर एसएसए, फिर एचआरए, सब इसमें मिलता है। इसकी चर्चा मैंने की थी, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर इसे आप उस वाली वीडियो से देख सकते हो, इसकी PDF भी दे देंगे। हम लोग चर्चा करेंगे अपनी कैसे करें तैयारी में, क्योंकि हमारा जरूरी होता है परीक्षा पैटर्न। और जब आप परीक्षा पैटर्न की बात करते हो तो यहाँ पे जो आपका पेपर कंडक्ट करा रहा है ये करा रहा है टीसीएस, और टोटल आपके 100 क्वेश्चन होते हैं। आपको क्वालिफाई करने के लिए 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स के होंगे। आपको जो पहला जो पहला आपका स्टेज होगा ये मात्र वन आवर का होगा, ये ध्यान दीजिएगा। एक घंटे में 100 क्वेश्चन चैलेंजिंग होते हैं, और वो भी तब जब क्वेश्चन का स्तर बहुत अच्छा हो, चाहे हम मैथ्स की बात करें, चाहे रीजनिंग की बात करें, और खासकर हम जीएस की बात करें। जीएस से क्यों, जीएस क्यों एक बड़ा मुद्दा यहाँ पे बना हुआ है। जीएस से टोटल 40 क्वेश्चन आते हैं, और ये केवल जीएस नहीं है, ये आपका जनरल अवेयरनेस है, यहीं पे आपका जनरल अवेयरनेस है, यही आपका करंट अफेयर्स है, यही आपका जो स्टैटिक जीके जनरल अवेयरनेस में ही आ जाता है, स्टैटिक जो जीके है, और आपका जो कोर जीएस होता है जिसे आप हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी बोलते हो, वो भी आपका क्या होता है, इसी के अंतर्गत आ जाता है।
ठीक है, वो भी आपका क्या होता है, इसी के अंतर्गत आ जाता है। कोर जो जीएस होता है वो भी आपका इसी के अंतर्गत आ जाता है, कोर जीएस। तो ये जीएस आपका 40 क्वेश्चन कवर कर रहा है। आप देखोगे तो एक तो इन्होंने जनरल अवेयरनेस को अलग से मेंशन किया है, ऊपर से जनरल स्टडीज को मेंशन किया है। प्रत्येक पार्ट से 20 क्वेश्चन होते हैं और ये 20 क्वेश्चन पे पाँच पार्ट से 20 20 20 20 क्वेश्चन पूछते हैं, टोटल 100 क्वेश्चन इनका होता है। जहाँ पे जीएस पिछली बार अगर देखा जाए तो नो डाउट बच्चों को डराया था, बच्चों को परेशान किया था और इसके प्रश्नों के पूछने का तरीका जो था तो वो थोड़ा सा अलग था, थोड़ा सा लाजवाब था, थोड़ा सा बच्चों को परेशान करने वाला था। यही कारण था कि पिछली बार अगर आप ओवरऑल कट ऑफ देखोगे तो वो कट ऑफ पैंसठ से सत्तर परसेंट के बीच में आई थी, वन फोर्थ के नेगेटिव होने के बाद ओवरऑल स्कोर मिलाने के बाद। तो ये पैंसठ से सत्तर परसेंट डुएबल कट ऑफ होता है। ये मान के चलिए कि अगर पेपर टफ होता है या अलग पैटर्न पे आता है तो वो सबके लिए कम होता है, उसमें घबराने वाली बात नहीं है। तो सर्वप्रथम आपके दिमाग में किसी ने भी ये दिमाग में बात डाली हो कि जीएस बहुत टफ आता है, आईबी निकालना मुश्किल है, तो मैं ये आपसे पहले शब्द में बोलूँगा, देखो बेटा एग्जाम कोई भी आसान नहीं है। आप चपरासी का एग्जाम करने ले बैठ जाओगे, आप ग्रुप डी का कोई पोस्ट के लिए बैठ जाओगे, आप एसएससी जीडी टाइप वैकेंसीज के लिए बैठ जाओगे, ये तो फिर भी ऑफिसर रैंक ही है। एग्जाम कोई भी आसान नहीं है, कंपटीशन लेवल और मेहनत आपको बराबर करनी पड़ती है। तो ये दिमाग से निकाल दो कि बिना मेहनत किए बहुत इत्मीनान से आप कोई चीज कर लोगे। हाँ, लेकिन अगर मेहनत आप सही दिशा, सही मार्गदर्शन, सही दशा में कर लोगे, आप सही रिसोर्सेज से, जैसे जो आपकी किताबें हैं वो बहुत अच्छे आपके पास है, जो कंटेंट आपको पढ़ना है वो आपके पास अच्छा है, जो आपको फैकल्टी जो टीचर पढ़ा रहा है वो बहुत बेहतरीन है, आपको चीजें समझा पा रहा है, तो निश्चित रूप से आपकी सफलता में कहीं ना कहीं बहुत आसान हो जाती है। आपकी सफलता का मार्ग प्रशस्त करने का एक जो वो तरीका होता है बहुत बेहतरीन होता है। तो इसको भी दिमाग में आप रखिएगा। टीयर टू टीयर थ्री के बारे में हम अन्य वीडियो में भी चर्चा करेंगे, इसमें भी थोड़ा सा लास्ट में बताऊँगा, बट मेरा फोकस आपका टीयर वन का ही रहेगा। तो आते हैं हम लोग डिटेल में चर्चा करते हैं। अब इसमें पैटर्न को फॉलो करिएगा, पैटर्न को देखिएगा। इसमें अगर मैं जीएस की बात करूं, अगर मैं जीएस की बात करूं तो ये 20 क्वेश्चन है। अगर मैं जीए की बात करूं, जीए में ही आपका स्टैटिक जीके को मैं कवर कर ले रहा हूं, करंट अफेयर को भी कवर कर ले रहा हूं, और आपके में जो जनरल अवेयरनेस का पार्ट होता है उसको भी कवर कर ले रहा हूं। ये भी आपका क्या है, 20 क्वेश्चन है। इसके अतिरिक्त जो मैथ्स है इसमें भी आपका 20 क्वेश्चन है। इसके अतिरिक्त जो आपका रीजनिंग है इसमें भी आपका क्या है, 20 क्वेश्चन है। और इसके अतिरिक्त आपका एक इंग्लिश है, ये भी आपका क्या है, 20 क्वेश्चन है। टोटल 100 क्वेश्चन आपका यहाँ पे बनता है। अब सबसे पहली बात यह कि आपका सिलेक्शन कौन सा विषय कराएगी। मैंने बोला कि पिछली बार जो कट ऑफ गया था वो पैंसठ से सत्तर परसेंट के बीच में गया था, एग्जैक्ट तो कहीं निकल के नहीं आया था, बट लगभग लगभग बच्चों से एनालिसिस पे पैंसठ से सत्तर परसेंट ही निकल के आया था जो पिछली बार कट ऑफ गया था। इस बार भी अगर 2020 से 2023 की बात किया जाए, बीच में तब से कंपटीशन लेवल भी बढ़ा है। तो मैं इतना बोलूंगा कि अगर पेपर वैसे ही बन गया तो ये 70 से 75% कितना जाएगा, 70 से 75% के बीच में इस बार आपको टारगेट करना रहेगा। ये आपका क्या रहेगा, SAFE SCORE का जोन रहेगा, इतना आपको टारगेट करना है। ये अगर कर ले पिछले, अगर पेपर बहुत आसान आ गया तो एक चीज दिमाग में रखिएगा कि ये तुरंत ही बढ़ जाएगा नंबर, 80-85% भी जा सकता है। अगर पेपर और टफ आ गया तो हो सकता है 65% पे ही आपका कट ऑफ बन जाए। तो अल्टीमेटली आपके पास पदों की संख्या भी कम नहीं है, आपके पास नौ सौ पंचानवे पद है, नो डाउट पिछली बार के आधा पद है, बट नौ सौ पंचानवे पद भी कम नहीं होते हैं। इसमें लगभग 10 गुना बुलाए जाएंगे स्टेज 2 में, और उसमें लगभग 5 गुना बुलाए जाएंगे स्टेज 3 में, मतलब कि इंटरव्यू में बुलाए जाएंगे, ये ध्यान दीजिएगा। तो लगभग 1000 वैकेंसी का 10,000 बच्चे स्टेज 1 को क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद 5000 बच्चे करीबन क्या जाएंगे इंटरव्यू में बैठेंगे, और 5000 काफी संख्या होती है बैठने के लिए, इस बात को दिमाग में भी रखते हुए चलिएगा। अब आते हैं, जैसे कि मैंने बोला कि आपका सिलेक्शन कौन सा विषय करवाएगा, तो सिलेक्शन करवाने वाला विषय में नंबर 1 आता है रीजनिंग। जब पेपर पैटर्न कौन करवाता है, क्योंकि पेपर करवा रहा है टीसीएस, तो टीसीएस के साथ कितनी भी बुरी बात हो, एक बहुत अच्छी बात यह है कि रीजनिंग का वो पैटर्न पिछले 10 से 12 सालों में एक बार भी नहीं बदले, है ना। मतलब कि मैं बोल दूं कि 10-12 क्या 2016-17 के बाद से टीसीएस एक्टिव हुआ है, ऐसा नहीं उससे पहले भी पेपर कराता रहा है, बट वो ऑफलाइन टाइप में कराता रहा है। बट जब से ये ऑनलाइन पैटर्न में आया है 16-17, और तब से भी देखा जाए तो 7-8 साल हो रहे हैं, और 7-8 साल में एक बार भी ऐसा नहीं हुआ होगा कि रीजनिंग का उसका पैटर्न बदले। और इसके लिए सबसे अच्छा जो तरीका है आपको स्कोर करने का वो है एसएससी। एसएससी का जो आपका सीएचएसएल और जो सीजीएल का पेपर होता है, इसका जो टीयर 1 है, इसका जो टीयर 1 है आप इसको फॉलो कर लोगे तो इतना मैं गारंटीड बता रहा हूं कि 20 में 20 ला सकते हो। बट फिर भी मैं सेफ लेके आपको एक क्वेश्चन ह्यूमन एरर हो जाता है, जाने अनजाने हमसे एक दो क्वेश्चन की गलतियां हो जाती हैं, बट 20 में भी 19 क्वेश्चन आप अच्छे से कर लोगे। यही नहीं, अगर मैं आपको बताऊं टीसीएस का नया पैटर्न जो आप देखोगे तो मैथ्स में कहीं ना कहीं उसने क्या किया है, कुछ नए कॉन्सेप्ट देने को शुरुआत उसने कर दी है। फिर भी मैथ्स में अगर बात किया जाए 20 क्वेश्चन है तो वो 12 से 13 क्वेश्चन वेरी इजी टाइप का रखता है। वो 2 से 3 क्वेश्चन मॉडरेट लेवल का रखता है, 3 से 4 क्वेश्चन, और 2 से 3 क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जो बहुत ही कठिन स्तर के होते हैं, ऐसा लगता है कि मैथ्स ये हमसे नहीं हो पाएगी। एक बात का ध्यान देना, आपके पास निर्धारित समय है 1 घंटा यानी कि 60 मिनट, और अगर आपके पास क्वेश्चन देखा जाए तो आपके पास है 60 क्वेश्चन, जिसमें से 2% टाइम टेकिंग होते हैं, वो है आपका मैथ्स और रीजनिंग। इस 40 क्वेश्चन को आप कितने भी स्पीड में करोगे आपको मिनिमम 35 से 40 मिनट लग जाता है। ये भी आप थोड़ा सा टाइम मैनेजमेंट भी आज से ही समझते हुए चलिएगा, वो आपको उतना ही दिमाग में उतना ही आपकी स्ट्रेटजी बेहतर करके चलेगा। तो 35 मिनट हम मैथ्स प्लस रीजनिंग को यहाँ पे लेके चलेंगे, इस बात को समझते हुए चलना। और मैथ्स रीजनिंग में हालांकि कुछ बच्चे ज्यादा भी समय लेते हैं, बट मैं आपको बोलूंगा आपकी तैयारी तब अच्छी होगी जब आप 35 से 35 से कम समय में मैथ्स और रीजनिंग को अटेंड करो। बट इसमें, इसमें करने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, जो कठिन क्वेश्चन है उनको छोड़ना पड़ेगा। ये बात ध्यान दीजिएगा, आईबी के पेपर में जहां पे 100 क्वेश्चन अच्छे स्तर के एक घंटे में पूछा जाता है, वहां पे 100 में 100 क्वेश्चन करने के लिए नहीं होता है। तो ये आज से आप सोच के चलोगे कि आपको स्किपिंग रूल फॉलो करना है। क्या आपको फॉलो करना है? स्किपिंग रूल। ये, ये एक क्या है, ये एक टैलेंट है, ये एक आर्ट है स्किपिंग रूल। जो ये बच्चा सीख जाता है निश्चित रूप से वो पेपर को उतने कम समय में वो अपने सिलेक्शन भर का क्वेश्चन करके चलाता है। तो मैंने बोला कि मैथ्स के 2-3 क्वेश्चन आपको कठिन स्तर के मिल सकते हैं क्योंकि ये टीसीएस है, एकदम नया पैटर्न जो शायद पहले किसी परीक्षा में नहीं पूछा गया हो। होगा वो परसेंटेज का, होगा वो प्रॉफिट लॉस का, बट कहीं एक्स कर देगा, कहीं मिसिंग वैल्यू कर देगा, कहीं आपको हो सकता है कुछ पावर में वैल्यू दे दे। जैसे पिछली बार आईबी में ही पूछा गया था कि एक, आ, जो, ज्योमेट्री मेंसुरेशन का क्वेश्चन था, उसमें बोला गया था कि उसका आयतन है, उसका जो डायमेंशन है वो डायमेंशन की पावर चढ़ा दिया था और उसे इंटीजर फॉर्म में नंबर सिस्टम से रिलेट कर दिया था। तो कुछ आपको नए स्तर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, बट जब आप एकदम तैयारी, अ, एग्जामिनेशन हॉल में होते हो तो वहां पे आप एक्सपेरिमेंट नहीं करते हो, इतना समय नहीं होता है कि नए क्वेश्चन को आप वहां पे लगाओ। अगर समय बचता है तब बात अलग है। इस कारण से आप वहां पे 2-3 क्वेश्चन छोड़ के, छोड़ने में ही आपकी क्या रहेगी, भलाई रहेगी। तो ये आपको फोकस करना है कि मैथ्स में नहीं कुछ तो आपको 15/20 आप आराम से कर सकते हो और टारगेट शुरू में यही लेके चलोगे। ये दोनों स्कोरिंग पार्ट है। मैं वो 2-3 क्वेश्चन जो बहुत कठिन स्तर का पूछा जा, अगर नहीं पूछा गया तो आपका स्कोर बढ़ भी तो जाएगा, ऐसा नहीं है कि आपको 15 ही लाना है। अगर आसान है तो आप करो, आप अपना मैक्सिमम करो, लेकिन अगर आपका क्या है कठिन है तो आप उसे उसी समय छोड़ने पे ज्यादा बिलीव करो, पहले अन्य सेक्शन को करो फिर आओ। इसके बाद आपका आता है तीसरा इंग्लिश। इंग्लिश एक एवरेज विषय होता है जिसमें मैं ये नहीं बोलूंगा कि इसमें नंबर कम होता है, ना ही ये मैं बोलूंगा कि बहुत स्कोरिंग है, क्योंकि इसमें एक पोर्शन जो एरर डिटेक्शन है वो बच्चों के स्कोर को थोड़ा सा कम करता है। बट ये भी प्रॉपरली टीसीएस पैटर्न पे फॉलो होता है, जहां पे आप वोकैब्स पे ज्यादा मेहनत करके आप इस एग्जाम में सफलता अर्जित कर सकते हो। वोकैब्स में जैसे आप देखोगे सिनोनिम्स हो गया, रिपीटेड पूछता है, एंटोनिम्स रिपीटेड पूछता है। यहाँ पे शायद आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं इधर छोटा करके इधर कर दे रहा हूं, है ना। सिनोनिम्स इसमें क्या होता है आपसे प्रॉपर पूछता है, एंटोनिम्स भी क्या होता है प्रॉपर आपसे पूछा जाता है, ठीक है, सिनोनिम्स एंटोनिम। और इसके, इसके अतिरिक्त आपका जो होता है सब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया या फिर आपके ईडम्स हो गए।
ये आपकी कॉमन, वही जो आपका टीसीएस हर एग्जाम में, चाहे एसएससी का ले या कोई भी एग्जाम ले, लगभग सब में जो पूछता आता है उसी में ही आपका उसी टाइप में होगा। तो इंग्लिश पे ज्यादा से ज्यादा आपको वोकैब्स पे करना है, इसी के साथ आपको स्पेलिंग पे ज्यादा फोकस करना है, स्पेलिंग एरर के क्वेश्चन होते हैं, साथ में ही आपके जो होंगे वो आपके वोकैब पोर्शन के फिलर टाइप में जो क्वेश्चन होते हैं उनको भी आप कवर करोगे। ग्रामर को थोड़ा सा कम वैल्यू दोगे, कारण मैं ये बता रहा हूं क्योंकि आपको दो से ढाई महीना ही मिलने वाला है पेपर में। आप ग्रामर को, खासकर अगर आप फ्रेशर हो, ग्रामर पढ़ने में बचोगे तो आप केवल पढ़ते पढ़ते अपना समय बेकार कर दोगे और आप फिर स्मार्ट स्ट्रेटजी से इसका सिलेक्शन नहीं ले पाओगे। अब आते हैं हम दो लास्ट जो आपका टॉपिक है उस पे आते हैं, जीएस और जीए। इसको मैं एक अलग पेज पे भी यहाँ पे लिखता हूं, जीएस प्लस जीए। इसमें अगर मैं पिछले बार का पैटर्न लूं तो नो डाउट जो पिछली बार का क्वेश्चन था वो स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन था। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कहने का मतलब कि आपको दो तीन स्टेटमेंट देते थे, उसमें बोलते थे कि कौन सा इसमें सही है, एक दो सही है, दो तीन सही है, एक दो तीन सही है, या फिर केवल एक सही है। इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरा आपका मैचिंग बेस्ड, जिसे कूट बेस्ड बोलते हो आप लोग, है ना, मैचिंग जो आपके पीसीएस वगैरह में मैचिंग या कूट बेस्ड जो होते हैं क्वेश्चन, यूपीएससी में टाइप में ऐसा पैटर्न होता है। बट अगर आप इसके स्तर को देखोगे तो ऐसा नहीं कि बहुत कठिन स्तर का है, इसकी भी चर्चा करता हूं। बाकी जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं वो तो पूछा ही जाता है, आपके क्या होते हैं, बेसिक क्वेश्चन होते हैं। अब आप एक चीज बात समझना कि यहाँ पे जो टोटल 40 क्वेश्चन है, इस 40 क्वेश्चन में कहां से ज्यादा आपका पूछा जाएगा या आपको पढ़ना क्या है। तो फिर से मैं बोलूंगा आपको दिमाग में रखना है कि ये पेपर कंडक्ट करने जा रहा है टीसीएस, तो टीसीएस कोर जीएस से क्वेश्चन बहुत कम रखता है। मैं ये नहीं बोलूंगा कि जीएस से क्वेश्चन नहीं रखता है, बट कोर जीएस से क्वेश्चन नाम मात्र रखता है। अगर हम पिछले बार के ही देख लेंगे तो 40 क्वेश्चन में से केवल दो से चार क्वेश्चन थे वो कोर टॉपिक से थे, बाकी जो सारे क्वेश्चन थे वो किससे थे, वो आपके बाकी जो 36 से 37 क्वेश्चन थे वो किस पोर्शन से थे, वो आपका स्टैटिक जीके पोर्शन से थे। वो किससे पोर्शन से थे, वो आपका करंट के पोर्शन से थे, और यहीं पे इसने क्वेश्चन के स्तर को अच्छा बनाया था। तो आपका पढ़ने का तरीका ये होना चाहिए कि आप बहुत डिटेल में पढ़ रहे हो, लेकिन आपको पढ़ना क्या है ये भी पता होना चाहिए। आपके स्टडी का मैक्सिमम टाइम क्या हो जाएगा, आपके स्टडी का मैक्सिमम टाइम क्या लग जाएगा, स्टैटिक जीके पढ़ना है। अब स्टैटिक जीके में क्या आता है, जैसे आपका BOOKS, जैसे आपका BOOKS एंड ऑथर, पिछली बार बहुत क्वेश्चन पूछा था, उनके राइटर कौन है, आपका जो फेमस पर्सन है, फेमस पर्सन, ठीक है, यहां से, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछता है। उसके बाद फेमस जो प्लेसेस हैं, फेमस जो प्लेसेस हैं, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछता है। इसके बाद अवार्ड्स, अवार्ड से क्वेश्चन पूछता है। ये एक तो आपका पुराना भी पूछ सकता है, जैसे द्रोणाचार्य अवार्ड किसमें दिया जाता है, अर्जुन अवार्ड किसमें दिया जाता है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, स्पोर्ट्स रिलेटेड या फिर मिलिट्री सर्विसेज रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। और वो अगर कोई नया कोई पाया है, जैसे कोई नया नोबेल प्राइज हो गया या फिर आप बोल सकते हो कोई नया पुरस्कार वितरण हुआ है, उनसे संबंधित क्या होता है पूछ लेता है। लेकिन पिछली बार ये क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा गया था, मैचिंग बेस्ड पूछा गया था। जनरल एग्जाम में सीधा पूछ लेता है अर्जुन अवार्ड किस खेल से संबंधित है या हाल ही में अर्जुन अवार्ड पाने वाला खिलाड़ी कौन सा है। उन्होंने पिछली बार क्या किया, अर्जुन अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड, फलाना ढिमकाना ऐसे करके, और चार इधर ऑप्शन कर दिया, उसे आपको मैचिंग करना था। तो आपको पढ़ना क्या है, पढ़ना तो आपको अवार्ड ही है, लेकिन क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जा रहा है वो दिमाग में रखना है कि आपका किस प्रकार से मैचिंग से पूछा सकता है। तो पढ़ाई आपकी कठिन नहीं है, आपके क्वेश्चन पूछा जाने का पैटर्न अलग है, लेकिन अगर आप शुरू से इसे दिमाग में रखते हुए चलोगे तो ये भी आपका कठिन नहीं लगेगा। वन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन क्या होते हैं, कई बार आपको गलत होते हैं। मैचिंग वाले में अगर आपको चार में से कोई एक मैचिंग पता है तो उसकी उसे सही करने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। बाकी पैटर्न अगर आपका स्टेट पीसीएस यूपीएससी जैसा है, इसका मतलब ये नहीं कि उसके क्वेश्चन का लेवल भी यूपीएससी जैसा है। जो लेवल है वो आपका बेसिक लेवल है, उसमें बहुत ज्यादा आपको परेशान नहीं होना है, आपको ज्यादा स्टैटिक पार्ट और ये जितनी भी चीजें होती हैं स्टैटिक में, जैसे बुक हो गया, फेमस पर्सन हो गया, फेमस प्लेसेस हो गया, अवार्ड्स हो गया, ऑर्गेनाइजेशंस, ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर्स, ऑर्गेनाइजेशन के क्या होते हैं, इनके हेडक्वार्टर हो गए, ठीक है, इनके जो चीफ होते हैं, इनके जो हेड होते हैं, यहां से क्वेश्चन पूछता है। या फिर कोई जो नए अपॉइंटमेंट, जो अपॉइंटमेंट होते हैं नए, यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है। ये सारे पिछली बार भी पूछा गया था और इस बार भी टॉपिक आपका कवर किया जाएगा, 110% इन्हीं टॉपिक से कवर किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अगर हम कोर पार्ट में आए तो जो कोर, जो कोर जीएस होता है ना, यहाँ पे मैं बात करूंगा कोर जीएस में, कोर जीएस में आपको मिनिमम पढ़ना है और अगर पढ़ना है तो ज्यादा से ज्यादा आपको साइंस पे फोकस करना है, ज्यादा से ज्यादा आपको साइंस पे फोकस करना है। उसके बाद कुछ बात बायो, बायो करो, जियो, ज्योग्राफी पे आपको फोकस करना है और ज्योग्राफी वो भी किस हिसाब से, आपको स्टैटिक जीके के हिसाब से ज्योग्राफी फोकस करना है। तो इसके लिए आपको एक बहुत अच्छा कंटेंट, अब देखो सब कुछ तो आपको मैं एक वीडियो में नहीं बता सकता हूं कि आप यही यही पढ़ लो आपका हो जाएगा, बट एक जनरल आइडिया जो मैं आपको दे रहा हूं कि अगर आप इस हिसाब से पढ़े जीके और इसके अतिरिक्त ये जितने भी टॉपिक हैं इनसे रिलेटेड करंट अफेयर्स, जो जनरल करंट अफेयर्स है वो तो हाई है, बाकी इनसे रिलेटेड करंट अफेयर्स कवर कर लोगे तो मैं इतना गारंटीड बोल रहा हूं कि ऐसा नहीं है कि 40 में 40 क्वेश्चन आप नहीं कर पाओगे। आप 40, आप इस 40 क्वेश्चन में से 25 प्लस आराम से स्कोर कर लोगे। मैं बहुत ही सेफ जोन लेके चल रहा हूं कि यहां पे बच्चों के नंबर कम होते ही अगर यहां पे करोगे तो इंग्लिश में आपको स्कोर करना है 20 में से कम से कम, ये 20 में से कम से कम 15 प्लस, और अगर अब आप स्कोर जोड़ोगे तो 15 ही मैथ, 15 ही इंग्लिश 30 और लगभग 19-20 आपका रीजनिंग है, यहाँ पे 30 20 आपका 50 के आसपास, और उसके बाद अगर आप मिनिमम 25 क्वेश्चन यहाँ पे जोड़ लोगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे आपका 50 और 25 कितना हो जाएगा, 75 प्लस क्वेश्चन। और 75 प्लस क्वेश्चन आपके सिलेक्शन के लिए क्या होते हैं, सिलेक्शन के लिए मोर देन सफिशिएंट होते हैं। आपकी स्ट्रेटेजी शुरू में यही होनी चाहिए, क्योंकि समय कम मिलेगा, समय कम मिलेगा तो कट ऑफ नीचे आएगा। सिलेबस इसका कहीं ना कहीं इतना छोटा भी नहीं है। जैसे अगर मैं मैथ्स की बात कर लूं तो मैथ्स में आपका, मैथ्स में आपका क्या पूछेगा, आपका नंबर सिस्टम से भी क्वेश्चन होता है, आपका अरिथमेटिक से भी, अंकगणित जो होता है इससे भी क्वेश्चन पूछता है, और आपका ज्योमेट्री प्लस मेंसुरेशन से, साथ में आपका डीआई से भी क्वेश्चन था। <coughs> लेकिन ज्योमेट्री प्लस मेंसुरेशन की बात किया जाए तो मेंसुरेशन का वेटेज क्या होता है, ज्यादा होता है। ज्योमेट्री एसएससी वाली ज्योमेट्री नहीं होती है, आपको जनरल मैथ्स, मैथ्स जो पढ़ना है वो आपको जनरल मैथ्स पढ़ना है, स्पेशल मैथ्स नहीं पढ़ना है। एसएससी सीजीएल वाली ज्योमेट्री नहीं पढ़नी है, आपको बेसिक मेंसुरेशन पढ़ना है, ये बात ध्यान है। इसमें ट्रिग्नोमेट्री के, अलजेब्रा के क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते हैं, तो एसएससी से कंपेयर मत करिएगा। मैथ्स का पैटर्न बिल्कुल सीजीएल जैसा नहीं है, सीएचएसएल जैसा नहीं है, इसका पैटर्न थोड़ा सा अलग है। जनरल अरिथमेटिक नंबर सिस्टम के क्वेश्चन आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे, मेंसुरेशन के दो तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और एक दो तीन क्वेश्चन आपको डीआई को भी देखने को मिलेंगे। तो अगर मैं इसका टॉपिक डिवीजन करूं, कम से कम बीस में से तीन क्वेश्चन आपका डीआई का पूछा जाएगा, जिसमें line chart, pie chart, bar chart, table कुछ भी हो सकता है। उसके बाद मेंसुरेशन के दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। कम से कम आपको दस क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेगा अरिथमेटिक बेस पे। तो यहाँ पे और लगभग तीन से चार क्वेश्चन आपको नंबर सिस्टम को देखने को मिलेंगे। एक दो क्वेश्चन मिसलेनियस कहीं पे पूछ लिया जाए तो बात अलग है। सिमिलरली रीजनिंग में आपको जैसे आपका वर्बल नॉन वर्बल दोनों पूछा जाता है, स्टेटमेंट कंक्लूजन हो गया, आपका सिलोगिज्म हो गया, वेन डायग्राम हो गया, फिगर सीरीज हो गया, अल्फाबेटिकल सीरीज हो गया, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, डायरेक्शन सेंस हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, इन सारे टॉपिक से पूछा जाता है। और इंग्लिश के अगर मैं टॉपिक आपको बता दूं तो यहाँ पे आपका फिलर हो गया, एरर डिटेक्शन हो गया, पीक्यूआरएस हो गया, आपका स्पेलिंग एरर हो गया, ईडम हो गया, फ्रेजेस हो गया, ईडम फ्रेजेस हो गया, आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया और सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ये सारे ही पार्ट पूछे जाते हैं। इसमें क्लोज TEST भी इस क्वेश्चन में देखने को नहीं मिलता है, ना ही पैसेज को देखने को मिलता है। ध्यान, दिमाग में ये चीज रखिएगा, तो उस हिसाब से तैयारी नहीं करेंगे। बाकी आपको समग्र रूप से मैं बताऊंगा किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। तो आपका जो होगा, सबसे पहले आपको टीयर वन पे फोकस करना है। इसके बाद आपका क्या होगा, इसके बाद आपको डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव पे फोकस करना है, जिसके लिए यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से आपको तैयारी कराई जाएगी। सर्वेश सर आपको खुद ही डिस्क्रिप्शन के, डिस्क्रिप्टिव के सारे पार्ट बताएंगे, किस प्रकार से कितने आसान तरीके से उनका खुद का अनुभव रहा है, एसीएफ एग्जाम में रहा है, आईबी एग्जाम में रहा है, बहुत सारे एग्जाम में कहीं ना कहीं डिस्क्रिप्टिव का उनका अनुभव रहा है। और इंटरव्यू में कहीं ना कहीं पूरी टीम पूरी टीम आपको यहाँ पे मदद करने वाली है। तो बहुत ही बेहतरीन हम लोगों ने इसका कोर्स डिजाइन किया है। हालांकि ये जो आपका कोर्स है ये केवल प्रीलिम्स लेवल का है, बट इसी में हम आपको डिस्क्रिप्टिव भी कवर करा देंगे, उसका कोई भी मैं अतिरिक्त शुल्क नहीं लूंगा, मैं आज ही आपको बता रहा हूं। और दूसरी चीज, आपका इंटरव्यू का भी पूरा जो गाइडेंस होगा वो फ्री प्रोग्राम आज से ही, मतलब कि आप बोल सकते हो एक इसमें आपके स्टेज वन प्लस टू और स्टेज वन टू थ्री तीनों ही तीनों ही स्टेज वन टू और थ्री तीनों ही स्टेज आपका ये क्या हो जाएगा, ये कवर इसमें हो जाएगा। अब सबसे बड़ी बात है कि इसमें आपको कैसे विश्वास करोगे कि नहीं सर जो आप कंटेंट देंगे वो रेलेवेंट देंगे। बिल्कुल आपका दिमाग में ये क्वेश्चन होना भी चाहिए, और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप मुझसे ये क्वेश्चन पूछो। आप हो सकता है Pariksha Plus से जुड़ रहे हो, आप हो सकता है कि किसी आपका कोई और भी सजेस्ट किया हो, आप वहां पे जुड़ने का प्रयास कर रहे हो, लेकिन कहीं भी अगर आप कोर्स से जुड़ना चाहते हो, आप चाहते हो दो तीन महीने में सेल्फ स्टडी में उतना आसानी से, और ये मैं भी बोलूंगा कि दो तीन महीने में सेल्फ स्टडी से शायद कर पाना उतना आसान नहीं है। एक जब आप टीम से जुड़ते हो तो वो कहीं ना कहीं आपसे पैसे लिए होते हैं, तो एक जिम्मेदारी उनकी खुद बन जाती है कि दो तीन महीने में हम कैसे बच्चों का सिलेबस कवर कराएं, कैसे हम मैराथन करवाएं, कैसे हम उनको PDF दे, कैसे हम नोट्स दे, कैसे हम बुक प्रोवाइड कराएं, ई बुक जो भी होगा PDF के फॉर्म में, या TEST प्रोवाइड कराएं, ताकि उन्हें मैक्सिमम फायदा मिल सके। और जब वो उन पे आप डिपेंडेंट हो जाते हो और वो आपको कहीं ना कहीं करते हैं, गाइड करते हैं, कोई भी संस्था होती है, संस्था हर संस्था अपने तरफ से बेस्ट ही प्रयास करने का कोशिश करती है, ठीक है, बट कई बार अच्छा नहीं हो पाता, कई बार अच्छा होता है। तो आप ये पहला क्वेश्चन होना चाहिए कि भाई अगर आप कोर्स से जुड़ते हो तो क्या सिलेक्शन करा दिया जाएगा? और इसका मैं उत्तर देता हूं, अगर आप ये मुझसे पूछो कि सर क्या मैं अगर आपसे कोर्स जुड़ से जुड़ जाऊं तो सिलेक्शन कंफर्म हो जाएगा, मैं बोलूंगा नहीं, क्योंकि कोर्स से जुड़ जाने से मात्र आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आप टीम के बताए हुए तरीके को फॉलो कर लोगे, अगर आप जिस प्रकार से हम लोग कोर्स डिजाइन कर रहे हैं उसको फॉलो कर लोगे, आप क्लासेस प्रॉपर कर लोगे, आप क्लासेस के नोट्स पढ़ लोगे, आप अलग से जो नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा वो अच्छे से पढ़ लोगे, आप TEST जो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जो टॉपिक TEST होंगे, फुल लेंथ TEST तो नहीं होगा इसमें, जो टॉपिक TEST होंगे वो आपको जो प्रोवाइड किया जाएगा वो आप कर लोगे क्विजेस बेस्ड में। और अगर आप सारे नोट्स अच्छे से पढ़ लोगे तो इतना कर लेने पे, हाँ अगर आप ईमानदारी से पढ़ लोगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जितना टीम मेहनत करेगी उतना मेहनत करना पड़ेगा। अगर मेहनत करने में सक्षम हो, अगर अंदर से आवाज आ रही है नहीं यार मैं सर के साथ जुड़ के अगर मैं मेहनत करूंगा तो हो जाएगा, तो करो बिल्कुल। अगर ये लगता है कि यार जुड़ जाएंगे उसके बाद दो तीन घंटा पढ़ लेंगे किसी तरह हो जाएगा, तो नहीं होगा, तब मत जुड़िएगा। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि मैं यहाँ पे आपके पैसों को, वो सौ रुपए हो, दो सौ रुपए हो, पांच सौ रुपए हो, वो जाया जाए, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आपकी ये मेंटेलिटी होगी कि मैं बस जुड़ जाऊं बिना मेहनत के हो जाए, तो नहीं जुड़ना है, आपको कोई आवश्यकता नहीं जुड़ने के लिए। हाँ, लेकिन अगर आपको ये है कि मैं मेहनत कर सकता हूं, सर जितना बोलेंगे वो चार, चार घंटे बोलेंगे, वो छह घंटे बोलेंगे, दस घंटे बोलेंगे, मैं दस घंटे मेहनत करने के लिए तैयार हूं। मेरे सामने एक बहुत बड़ा लक्ष्य है, मुझे आईबी में, मुझे खुफिया विभाग में, मुझे एक ऑफिसर, मुझे एस ACIO बनना है, मुझे एक अच्छी खासी सैलरी उठाने का रेपुटेशन उठाना है, जॉब तो जॉब है, एक बहुत अच्छा रेपुटेशन मुझे लेना है, तो ये आपकी कोर्स आपके लिए, जिसमें आपको live classes plus recorded classes, study material, आपको टॉपिक TEST और इसकी वैलिडिटी क्या होगी, टिल एग्जाम तक रहेगी।
इसमें सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा, कुछ भी ऐसा नहीं है नहीं छोड़ा जाएगा। हाँ, एक चीज मैं आपको बोल दे रहा हूं कि अभी तक ये 50 बच्चों के लिए था, क्योंकि ये बहुत सारे बच्चे नए होंगे और उनकी इच्छाएं होती हैं कि 199 में सब कर दीजिए, तो मैं बिल्कुल इतना तो नहीं कर पाऊंगा कि हाँ भाई चलो सबके लिए ओपन कर दूं, बट मैं फर्दर कुछ आवर्स के लिए 50 मोर स्टूडेंट के लिए केवल कर दे रहा हूं। और ये गारंटीड मैं बता रहा हूं 7-8 घंटे बाद ये बढ़ जाएगी, इसके बाद नहीं होगा, क्योंकि जिस प्रकार से इसमें एडमिशन आ रहे हैं उस प्रकार से मैं कुछ कह नहीं सकता हूं। तो 50 मोर आवर्स, 50 मोर स्टूडेंट्स के लिए ये आपका, ये आपका क्या कर दिया गया है, प्राइस आपके 199 ही रहेगी, उसके बाद आपकी प्राइस पांच सौ बानवे प्लस जीएसटी, यानी कि टोटल आपको 699 आपकी प्राइस हो जाएगी। लेकिन जुड़ने से पहले आप बोलते हो सर इसमें मिलेगा कुछ, डेमो तो दिखा दीजिए। अब आते हैं सबसे पहले कि मैं वो आपको दिखा ही दूं कि इसमें आपको क्या मिलने वाला है। जैसा कि सबसे ज्यादा जो आपका डर है वो जनरल अवेयरनेस के पार्ट का है, और तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि टीम आपको किस प्रकार से अभी ये मेहनत कर रही है। अभी आप बोलो कि सर क्या आपके पास कंटेंट अवेलेबल है, मैं बोलूंगा नहीं, अभी बिल्कुल अवेलेबल नहीं है, क्योंकि भाई मैं हर बार टीम Pariksha Plus के अंदर खासियत यही है कि हर कंटेंट को अपडेट करके देती है, क्योंकि पता है कि IB ACIO में आपका समय कम मिलेगा, इस कारण से इस पे काम बहुत तेजी से हो रहा है। और अगर हम यहाँ पे, हाँ, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कि वो कौन सा नोट्स हम लोग आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, जनरल अवेयरनेस का हो गया या फिर आपका इंग्लिश का हो गया, मैथ्स का हो गया, वो मैं आपको यहाँ पे एक बार दिखा दे रहा हूं अच्छे तरीके से, ठीक है। एक बार मैं आपको, ताकि आप डेमो पर्पज में इस नोट्स को अच्छी तरीके से देख लो। मैं ACIO फोल्डर में ही जाके सीधा आपको ओपन, थोड़ा टाइम लग रहा है तब तक जब तक ये ओपन होता है, कुछ जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं मैं उनको बता दूं कहां से आप जुड़ सकते हो। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको Pariksha Plus के ऐप को गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे, Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करेंगे या हमारी वेबसाइट live dot Pariksha plus dot O R G पे भी जाएंगे। आप कोर्सेज में जाएंगे तो आपको सबसे पहले IB ACIO को मिलेगा और इसकी प्राइस देखो, जैसे मैंने बोला फिर से 199 केवल कर दी गई है। तो यहां से आप, यहां से आप कोर्स से जुड़ सकते हो। क्या करना है, प्ले स्टोर से आपको लिंक जाना है या फिर जो ऐप की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में ही सबसे ऊपर लगी है। आप यहां से भी क्या कर सकते हो, यहां से भी आप Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड है तो आप सीधा क्या कर सकते हो, जुड़ सकते हो। इसमें आप जाएंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। अभी आपको तो ये कंटेंट सीधा अपडेट हो रहा है, अभी आपके इसमें केवल नोटिफिकेशन और क्या करना होगा, कैसे आपकी तैयारी करनी है उसके बारे में वीडियो मिलेगा। बट ये कंटेंट आपका एक दिसंबर से, एक दिसंबर से ये प्रॉपर कोर्स आपका चल जाएगा। एक बार मैं आपको डेमो PDF दिखा दे रहा हूं, अगर ओपन हो गया हो तो, है ना। लंबी PDF है, करीबन 174 पेज की PDF है। मे भी कई बार क्या होता है समय ले लेता है, बट मैं आपको इसे दिखाने का प्रयास करता हूं, ठीक है, ताकि आपको यहीं पे क्या रहे, यहीं पे सेटिस्फैक्शन, आपको एक अच्छा सेटिस्फैक्शन यहाँ पे रहे।
चलो, तो ये वो PDF है, ये वो PDF है जो आपके सामने आ गया जनरल अवेयरनेस। अब मैं वही मैं बोल रहा था कि अगर आप बोलो कि क्या क्या पहले से ही हम अवेलेबल करा रहे हैं, पहले से तो सारे जो कंटेंट हैं वो आपके यहाँ पे अपडेट हो रहे हैं लगातार। आप देखोगे इसमें चाहे मैं ज्योग्राफी की बात करूं, पॉलिटी की बात करूं, नेशनल पार्क की बात करूं, अवार्ड्स की बात करूं, वो सब कुछ आपको बहुत बेहतरीन तरीके से ये प्रिंटेबल फॉर्म में आपको जनरल अवेयरनेस जीएस के नोट्स मिलने वाले हैं। इसके अतिरिक्त हम लोग जो कोर जीएस हो सकता है उसके वन लाइनर नोट्स यहाँ पे आपको करने वाले हैं। यही नहीं, अगर आप मैथ्स, रीजनिंग और इन सब के भी पार्ट को आप देखोगे तो वो भी आप बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक, चाहे रीजनिंग की पार्ट हो, चाहे इंग्लिश का पार्ट हो, चाहे मैथ्स का पार्ट हो, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको ये डिजाइन करके दिया जा रहा है। तो ये आपको जो क्लास में है, क्लास की जो PDF होंगे वो तो मिलेंगे ही आपको, साथ में ये ई बुक फॉर्म में मिलेगी। यहाँ पे देखोगे आप इंग्लिश का कंटेंट लगा हुआ है, मैं इसी में आपको दिखा दे रहा हूँ क्योंकि ये डेमो PDF है, ये आपको ऐप पे भी मिल जाएगी, वहां से भी देख सकते हैं। मैथ्स का पूरा जो ज्योमेट्री मेंसुरेशन टाइप में हो सकता है उस प्रकार से आपका दिया गया है। और ऐसे ही रीजनिंग बेस्ड का तो कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपके बहुत सारे क्वेश्चंस भी यहाँ पे प्रैक्टिस करने को मिलेंगे। स्टेटमेंट आर्गुमेंट बिल्कुल IB ACIO की तरह पे आपका ये कोर्स जो हो रहा है वो डिजाइन किया जा रहा है। तो कोर्स से जुड़ना चाह रहे हैं तो आप Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लें, वहां से जुड़ सकते हैं। जो किताबें हैं मैंने आपको बताया ही कि किस प्रकार से किताबें आपको यहाँ पे दी जा रही हैं, वो सारी ही किताबें जो आपने यहाँ पे बोर्ड पे देखे हैं वो सब कुछ आपको यहाँ पे क्या हो रहा है, मिलने वाला है। तो कोर्स से जुड़ने के लिए आप बिल्कुल डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से जुड़ सकते हैं। अगर इसके अतिरिक्त कोई समस्या हो तो बिल्कुल आप हमें, हमारे नीचे जो नंबर चल रहा है उस पर कॉल कर सकते हैं, हमें कमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये भरोसा दिखाते हो कि हाँ आप Pariksha Plus से जुड़ना चाहते हो, तो एक एश्योरेंस आपको मैं कराता हूं कि इतनी टीम आपसे मेहनत कर देगी, दिन रात आपके साथ लगी रहेगी कि आपके लिए ये जो वैकेंसी है ये मान के चलेगी कि पूरा टीम Pariksha Plus को इस बार हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन देना है। और हर हर जो कोर्स होता है, जो हम लोग मेहनत करते हैं वो उससे कहीं भी ज्यादा मेहनत हम लोग इसमें करने वाले हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा चैलेंज है दो से तीन महीने में आपका यहाँ पे सिलेक्शन करवाना। तो चलिए इस सेशन के साथ यहीं पे मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहूंगा। आप कोर्स से अवश्य जुड़िए। अगर आपको सेशन पसंद आया लाइक अवश्य कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।